नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 14 जून 2022 से बनने वाले HARYANA CURRENT AFFAIRS से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, सेल्फी विद डॉक्टर अभियान की सिग्नेचर कैंपेन की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी इशरत बशीर को सेल्फी विद डॉक्टर अभियान की सिग्नेचर कैंपेन कश्मीर की इशरत बशीर को बनाया गया है। और सेल्फी विद डॉक्टर अभियान की शुरुआत जींद जिले के पूर्व सरपंच सुनील जागलान के द्वारा 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी। और जींद जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को हुई थी। और जींद जिले को जयंती देवी नगर के उपनाम से भी जाना जाता है और इसके अलावा इसे HARYANA का हृदय भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मणिपुर में 12वीं हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला नेशनल चैंपियनशिप में HARYANA की टीम कौन सी बार विजय बनी है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका चौथी बार, जो कि मणिपुर में हो रही है आपकी 12वीं हॉकी इंडियन सब जूनियर महिला चैंपियनशिप में HARYANA चौथी बार विजय बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनीमिया फ्री HARYANA की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दोस्तों एनीमिया फ्री HARYANA की ब्रांड एम्बेसडर मानुषी छिल्लर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ HARYANA की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दोस्तों बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ की HARYANA की ब्रांड एम्बेसडर साक्षी मलिक है और इसकी शुरुआत आपकी 2015 में HARYANA के पानीपत जिले से की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खसरा एवं रूबेला की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दोस्तों खसरा एवं रूबेला की ब्रांड एम्बेसडर मनु भाकर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA प्रदेश के द्वारा मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के तहत कितने रुपए की राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी इकहत्तर हजार रुपये की राशि प्रदेश के द्वारा मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के तहत प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो दोस्तों सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत आपकी 2015 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवी रूपक योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों देवी रूपक योजना की शुरुआत आपकी 2006 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाडली सामाजिक योजना की शुरुआत कब हुई थी?
तो दोस्तों लाडली सामाजिक सुरक्षा योजना की शुरुआत आपकी 2015 से, यानी 2000 आपकी छः से की गई थी और देवी रूपक योजना की शुरुआत आपकी 2002 में हुई थी और लाडली सुरक्षा योजना की शुरुआत आपकी 2006 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपकी बेटी हमारी बेटी योजना की शुरुआत कब की गई? तो दोस्तों इसकी शुरुआत की गई आपकी 2015 में। सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत आपकी 2015 में, देवी रूपक योजना की शुरुआत आपकी 2002 में, लाडली सामाजिक सुरक्षा योजना की शुरुआत आपकी 2006 में की गई और आपकी बेटी हमारी बेटी योजना की शुरुआत आपकी 2015 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA के किस जिले में महिला हॉकी सीरीज 2022 का आयोजन किया गया? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी HARYANA के सोनीपत जिले में महिला हॉकी सीरीज 2022 का आयोजन किया गया और सोनीपत जिले की स्थापना 1972 में की गई थी और सोनीपत जिले को सोने का शहर और एजुकेशन सिटी के उपनाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में पहली बार तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया? तो दोस्तों HARYANA प्रदेश में पहली बार सोनीपत जिले में तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का कौन सा स्थान हॉकी की नर्सरी कहलाता है? तो दोस्तों प्रदेश का आपका शाहबाद नामक स्थान जो कि कुरुक्षेत्र जिले में पड़ता है हॉकी की नर्सरी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल का संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी रामपाल का संबंध भी, यानी रानी रामपाल का संबंध भी आपका HARYANA के शाहबाद के नामक स्थान से है और ये आपका कुरुक्षेत्र जिले में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेवलिन थ्रो दिवस कब मनाया जाएगा? तो दोस्तों जेवलिन थ्रो दिवस को हर साल 7 अगस्त को मनाने की घोषणा की जा चुकी है और 7 अगस्त को नीरज चोपड़ा के द्वारा टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के लिए इन्होंने गोल्ड दिलाया था, तो इसी के उपलक्ष्य में हर साल 7 अगस्त को जेवलिन थ्रो दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HARYANA के किस जिले में स्थित चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय का नया वाइस चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका डी रहेगा, यानी प्रोफेसर रणपाल को, प्रोफेसर रणपाल को नया वाइस चेयरमैन नियुक्त किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? तो दोस्तों, चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति समर सिंह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के कुलपति कौन है? तो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के कुलपति है सोमनाथ सचदेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? तो हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति है प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध की नगरी किस जिले को कहा जाता है? तो दोस्तों, दूध की नगरी जींद जिले को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में हरियाणा के द्वारा कुल कितने पदक जीते गए हैं? तो दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर आपका ए राइट रहेगा, यानी एक सौ सैंतीस पदक, जो कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण में हरियाणा के द्वारा कुल एक सौ सैंतीस पदक जीते गए हैं। और इन एक सौ सैंतीस पदकों में बावन स्वर्ण पदक, उनतालीस आपके सिल्वर पदक और छियालीस आपके ब्रॉन्ज मेडल शामिल है और यानी आपके कुल पदक एक सौ सैंतीस जीते गए हैं, जबकि दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र राज्य रहा है। हरियाणा के द्वारा कुल आपके एक सौ सैंतीस पदक, जिसमें से बावन आपके स्वर्ण, उनतालीस रजत और छियालीस कांस्य पदक शामिल है, जबकि दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र राज्य रहा है, जिनके द्वारा पैंतालीस स्वर्ण पदक, चालीस रजत और चालीस कांस्य पदक जीते गए, यानी कुल 125 पदक महाराष्ट्र के द्वारा जीते गए। तीसरे स्थान पर कर्नाटक राज्य रहा है, इनके द्वारा 22 स्वर्ण पदक, 17 रजत और 28 कांस्य पदक शामिल है और इन्होंने कुल सड़सठ पदक जीते हैं और हरियाणा के द्वारा सबसे अधिक पदक जीते गए हैं। खेलों में हरियाणा की चौधरी यानी बावन स्वर्ण पदक जीतकर बना ओवरऑल चैंपियन, यानी हरियाणा दूसरी बार सबसे ज़्यादा मेडल जीतने वाला राज्य बना है। खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में हरियाणा के द्वारा बावन स्वर्ण पदक के साथ ओवरऑल चैंपियन बना। प्रदेश के द्वारा उनतालीस रजत और छियालीस कांस्य पदक जीतकर एक सौ सैंतीस पदक हासिल की है और इन खेलों में हरियाणा दूसरी बार विजेता बना है। 2018 में हरियाणा के द्वारा 38 स्वर्ण पदक जीतकर पहला स्थान हासिल किया गया था। हरियाणा ने महाराष्ट्र को सात गोल्ड से पछाड़ा है। महाराष्ट्र के खिलाड़ियों के द्वारा कुल 125 पदक जीते गए, जिनमें से 45 स्वर्ण, 40 रजत और 40 कांस्य शामिल है।
तीसरे पर कर्नाटक राज्य रहा है। देश की आबादी का दो फ़ीसदी और मेडल लाए आपके फिफ्टीन फ़ीसदी। देश की कुल जनसंख्या का HARYANA 2.09 फ़ीसदी हिस्सा है और खेलो इंडिया यूथ गेम्स ने HARYANA ने 15 फ़ीसदी पदक पर कब्जा जमाया। और स्वर्णों की बात करी जाए तो यानी गोल्डों पर आपके 19 फ़ीसदी स्वर्ण पदक HARYANA राज्य के द्वारा जीते गए हैं। कुश्ती में सबसे ज़्यादा पदक HARYANA के द्वारा कुश्ती में 38 पदक जीते गए। इनमें से आपके 16 स्वर्ण पदक, 10 आपके सिल्वर और 10 आपके यानी 12 आपके ब्रॉन्ज शामिल है, यानी सबसे ज़्यादा पदक कुश्ती में जीते गए। मुक्केबाजी में आपके 10 स्वर्ण पदक, 3 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज शामिल है और जिसमें मुक्केबाजी में कुल आपके 15 पदक जीते गए हैं। यानी ओवरऑल आपका HARYANA एक सौ सैंतीस पदकों के साथ पहले नंबर पर रहा है, जबकि दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर आपका कर्नाटक जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए कृपया कमेंट करके जरूर बताएँ कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पहला संस्करण कहां पर हुआ था। हमारे पास फोर ऑप्शन है, नई दिल्ली, महाराष्ट्र, गुवाहाटी या पंचकुला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आपकी कल की वीडियो में पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किसे विकास एवं पंचायत विभाग के उप सचिव बनाया गया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर था आपका जितेंद्र जोशी को, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी रहेगा, जिन्हें विकास एवं पंचायत विभाग का उप सचिव बनाया गया है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।